हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। और बिहार के स्वतंत्रता संग्राम से आज मैं आपको इससे वस्तुनिष्ठ जो महत्वपूर्ण जो परीक्षा में आने वाले हैं उसके बारे में मैं आज बताऊंगा। तो दो सीरीज मैं पहले ही जारी कर चुका हूं, इस चैनल पर आप देख सकते हैं। आज ये तीसरा सीरीज है, तो पूरा अंत तक देखना ना भूलें, इससे काफ़ी फ़ायदा होगी। और तो शुरू करते हैं। तो निन्यानवे नंबर अंठानवे तक मैं बचा चुका हूँ। निन्यानवे नंबर क्या है? भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 के दौरान उत्तरी बिहार नेपाल की सीमा पर किसने छापामार संघर्ष का नेतृत्व किया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन उत्तरी बिहार नेपाल सीमा के छापामार संघर्ष का नेतृत्व किसने किया था? तो जयप्रकाश नारायण ने किया था। तो इसके बारे में जान लेते हैं कि जयप्रकाश नारायण इस काल में क्या हुआ थे, भूमिगत गतिविधियों में सक्रिय रहे। इन्होंने सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज से संपर्क बनाने की भी कोशिश की, मगर यह संभव नहीं हो सका। तो ये निन्यानवे नंबर। अब सौ नंबर देखते हैं। किसान समाचार के संपादक कौन थे? तो किसान समाचार के संपादक स्वामी विद्यानंद थे। जून 1919 ईस्वी में मधुबनी जिले के किसानों को स्वामी विद्यानंद, जिनको विभू शरण भी कहा जाता, ने दरभंगा राज के विरुद्ध संगठित हुआ था। लगान गोमास्तों के अत्याचार का विरोध तथा जंगल से फल एवं लकड़ी प्राप्त करने के अधिकार की प्रस्तुति इस आंदोलन की विशेषता थी। कूल है जो। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है? बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान बाबू तारापद बनर्जी पर किस नाम का इश्तिहार छापने के अभियोग में मुकदमा चलाया गया था? तो इसका क्या होगा? बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान बाबू तारापद बनर्जी पर विदेशिया नाम का इश्तिहार छापने के अभियोग में मुकदमा चलाया गया था। असहयोग आंदोलन के क्रम में महात्मा गांधी ने लोगों को अपने पदों को त्यागने, छात्रों के स्कूल एवं कॉलेजों का बहिष्कार करने तथा वकीलों से वकालत छोड़ने का आग्रह किया था। तो ये हो गया, विदेशिया हो जाएगा इसमें। अब 102 नंबर देखते हैं क्या होगा। 102 नंबर में है, बिहार में असहयोग आंदोलन के विदेशी वस्त्र बहिष्कार कार्यक्रम कहाँ विशेष ध्यान दिया गया था? तो कहाँ विशेष ध्यान दिया गया था? तो भागलपुर पर विशेष ध्यान दिया गया था। अगस्त 1920 ईस्वी में बिहार प्रांतीय राजनीतिक सम्मेलन की बैठक भागलपुर में हुई। इसके सभापति राजेंद्र प्रसाद थे। इस अवसर पर गांधी जी ने तार द्वारा सूचना भेजी कि असहयोग आंदोलन का समर्थन करें, जिसका कारण पंजाब हत्याकांड तथा खिलाफत था। परंतु ब्रजकिशोर प्रसाद के सुझाव पर असहयोग के कारणों में स्वराज भी जोड़ दिया गया। इस तरह पूरे देश में केवल गुजरात एवं बिहार ही ऐसे दो प्रांत थे जिन्होंने कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन के पूर्व ही असहयोग का समर्थन किया था।
तो ये हो गए। अब 103 नंबर का देखते हैं। महात्मा गांधी का पहली बार बिहार में आगमन कब हुआ? तो महात्मा गांधी का पहली बार बिहार में चंपारण सत्याग्रह के दौरान 1917 ईस्वी में आगमन हुआ। भारत के स्वतंत्रता संग्राम इतिहास में चंपारण एक महत्वपूर्ण प्रेरणा स्रोत रहा। भारत में महात्मा गांधी द्वारा सत्याग्रह का पहला सार्वजनिक प्रयोग इसी क्षेत्र में हुआ और एक राजनीतिक हथियार के रूप में इसकी उपयोगिता की पुष्टि हुई। चंपारण सत्याग्रह का उद्देश्य इस क्षेत्र के किसानों को अंग्रेज मालिकों के अत्याचार से मुक्ति दिलाना था। तो क्या हो जाएगा? 1917 हो जाएगा। अब 104 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से पूरे देश में केवल दो प्रांत थे जिन्होंने कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन के पूर्व असहयोग का समर्थन किया था। तो कौन कौन थे? गुजरात और बिहार। कलकत्ता अधिवेशन के पूर्व में ही सहयोग का पूर्व में बताया। आप 105 नंबर देखते हैं। चंपारण आंदोलन की समाप्ति के उपरांत गांधी जी ने किसे अपने मोतिहारी के कार्यालय का कार्यभार सौंपकर वापस लौट गए थे? तो क्या होगा इसमें? तो कौन कौन लौट गए थे? देखते हैं इसका ऑप्शन। राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद, श्यामनंदन सहाय, जनकधारी सिंह। तो उत्तर क्या होगा? जनकधारी प्रसाद। गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह अत्यंत सफल रहा। चंपारण आंदोलन की समाप्ति के उपरांत गांधी जी की जनकधारी प्रसाद को अपने मोतिहारी के कार्यालय का भार सौंपकर लौट गए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चार। पटना में अनुशीलन समिति की शाखा किसने स्थापित की थी? तो पटना में अनुशीलन समिति की शाखा सचिंद्र नाथ सान्याल ने कब किया था? 1913 ईस्वी में स्थापित की थी। तो क्या है? 1913 ईस्वी में स्थापित की थी सचिंद्र सान्याल ने। अब बॉयज एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई थी? तो दरभंगा के राज मैदान में एक सभा में बॉयज एसोसिएशन की स्थापना हुई, जिसकी अध्यक्षता कौन किए थे? अशफाक खान ने की थी, जो एक क्या थे? बैरिस्टर थे। यह संगठन इस क्षेत्र में राष्ट्रीय जागरण में अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो क्या हो जाएगा इसमें? बॉयज एसोसिएशन तो दरभंगा में। खुदीराम बोस को कब फांसी दी गई? तो 30 अप्रैल 2000 1908 ईस्वी को खुदीराम बोस एवं प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फरपुर में जिला जज किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास किया और बम फेंककर एक मिसाइल काम किया। हालाँकि इस प्रयास में धोखे से मुजफ्फरपुर के विख्यात वकील पिंगल फेनेडी की पत्नी एवं बेटी की हत्या हो गई। इसमें प्रफुल्ल चाकी ने पुलिस से बचने के लिए आत्महत्या कर ली, जबकि खुदीराम बोस गिरफ्तार हुए और उन्हें 8 अगस्त 1908 को क्या की फांसी दी गई। तो क्या हो जाएगा? 8 अगस्त 1908 को।
अब अगले क्वेश्चन देखते हैं हम। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान 1930 में कहाँ राजेंद्र प्रसाद, अब्दुल बारी, मुरली मनोहर प्रसाद जैसे नेताओं पर पुलिस द्वारा निर्ममता से लाठियां बरसाई गई थी? तो कहाँ बरसाई गई थी? वो है भागलपुर में बरसाई। इस घटना के विरोध में अनंत प्रसाद, कमलेश्वरी सहाय, योगेंद्र प्रसाद, द्वारिकानाथ, श्यामनंदन सिंह, नवल किशोर प्रसाद ने बिहार विधान परिषद की सदस्यता से क्या किया था? इस्तीफा दे दिया था। तो पूछ सकता है इसमें कि किसने, किन्होंने इस घटना के बाद ये किया था। ये कब हुआ था? 1930 में हुआ था। अब 110 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बिहार के गवर्नर लॉर्ड सिन्हा ने गवर्नर पद से इस्तीफा किस आंदोलन के समय दिया था? तो असहयोग आंदोलन के समय बिहार उड़ीसा प्रांत के गवर्नर लॉर्ड सिन्हा थे। इस आंदोलन के समय 21 नवंबर 1921 ईस्वी को लॉर्ड सिन्हा ने त्यागपत्र दिया, जो गवर्नर पद से छोड़ने संबंध था। ब्रिटिश सरकार ने इसे स्वीकार कर लिया था। तो क्या हो जाएगा? असहयोग आंदोलन के समय। अब ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं, एक सौ ग्यारह। मधुबनी में एक खादी उत्पादन केंद्र की स्थापना किसने की थी? श्री राम विनोद सिंह ने मधुबनी में एक खादी उत्पादन केंद्र की स्थापना आचार्य कृपलानी की सहायता से किया था। तो क्या हो जाएगा? राम विनोद सिंह। अब 112 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अपने जनवरी 1927 के बिहार दौरे से गांधी जी के दास स्मारक अधिकोष के लिए कितनी राशि इकट्ठी की थी? तो दास स्मारक के लिए कितनी राशि इकट्ठी की थी गांधी जी ने अपने जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस में? चालीस हज़ार छः सौ पचासी रुपये। चालीस हज़ार छः सौ पचासी रुपये। अखिल भारतीय चरखा संघ का उद्घाटन किसने किया था? तो अखिल भारतीय चरखा संघ का उद्घाटन गांधी जी ने किया था। महात्मा गांधी ने खादी के संबंध में कहा कि खादी एक वस्त्र मात्र नहीं, अपितु वह एक विचार था जिसके पालन से इस देश को आज़ादी हासिल हो सकती थी। उन्होंने खादी एवं चरखा को भारत की हर समस्या का समाधान बताया। उन्होंने लिखा कि यदि भारत को अपने खोए गौरव को फिर से हासिल करना है तो उसे चरखा को अपनाना होगा। 1915 तक उन्होंने चरखा को नहीं देखा था। 1919 ईस्वी में पहली बार कांग्रेस ने अमृतसर अधिवेशन में खादी से संबंधित प्रस्ताव पारित किया था। इसमें क्या कहा गया था? हाथ कताई और हाथ बुनाई द्वारा निर्मित कपड़ा ही पूर्ण स्वदेशी है। 1920 ईस्वी के नागपुर सम्मेलन में खादी को अपनाने पर जोर दिया। देशबंधन देशबंधु चितरंजन दास पटना आए और लोगों को आह्वान करते हुए उन्होंने स्वदेशी आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए चरखा चलाने को प्रेरित किया। तो ये हो गए।
तो चरखा संघ का उद्घाटन किसने किया था? गांधी जी ने। बिहार का कौन सा स्थान गांधी जी के शब्दों में तीर्थ स्थान था? तो कौन सा स्थान था वो? जीरादेई सिवान, राजेंद्र प्रसाद का जन्म स्थान था। अब अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने किसकी अध्यक्षता में एक किसान जाँच समिति की स्थापना की थी? तो किसकी अध्यक्षता में की थी? बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में एक किसान जाँच समिति की स्थापना की थी। बिहार किसान समिति का गठन 1936 ईस्वी में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना की गई। इसके अध्यक्ष कौन बने थे? स्वामी सहजानंद सरस्वती। और महासचिव कौन बने थे? Professor N G Ranga. Jawaharlal Nehru के नेतृत्व में किसान सभा एवं कांग्रेस के बीच समझौता और कांग्रेस ने अपनी चुनावी घोषणा पत्र में इस समझौते को काफ़ी महत्व दिया था। तो क्या हो जाएगा इसमें? राजेंद्र प्रसाद। अब 116 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। बिहार के किस जिला में नहर शुल्क के विरोध में आंदोलन हुए थे? तो नहर शुल्क के कहाँ हुए थे? बिहार के शाहाबाद जिला में नहर शुल्क के विरोध में आंदोलन हुए थे। 117 नंबर देखते हैं। नवंबर 1935 में हाजीपुर में आयोजित तृतीय किसान सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित की गई थी? तो नवंबर 1935 में हाजीपुर में आयोजित तृतीय किसान सम्मेलन स्वामी सहजानंद की अध्यक्षता में आयोजित हुई थी। इस सम्मेलन में जमींदारी प्रथा हटाने का प्रस्ताव स्वीकृत हुआ था। 118 नंबर देखते हैं। बिहार प्रांतीय किसान सभा की गठन कब हुआ था? मार्च उन्नीस सौ उनतीस में सोनपुर मेला के अवसर पर एक सभा में बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना हुई थी। तो मार्च उन्नीस सौ उनतीस हो जाएगा। उन्नीस, एक सौ उन्नीस, बिहारी छात्र सम्मेलन किस अधिवेशन में बिहार युवक संघ की स्थापना हुई? तो 1928 ईस्वी में मोतिहारी में बिहार छात्र सम्मेलन के अवसर पर बिहार युवक संघ की स्थापना हुई और ज्ञान सहा इसके महामंत्री बनाए गए थे। तो एक सौ उन्नीस हो गया। अब 120 की पर आते हैं। बिहार में रॉलेट एक्ट के विरुद्ध आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो बिहार में रॉलेट एक्ट के विरुद्ध आंदोलन फरवरी 1919 में आरंभ हुआ। इस दमनकारी कानून, जिसे राष्ट्रवादियों ने काला कानून कहा, के विरुद्ध जन आंदोलन किसने छेड़ा? गांधी जी ने छेड़ा। बिहार में 6 अप्रैल 1919 को हड़ताल हुई। छपरा, मुजफ्फरपुर, गया, मुंगेर आदि नगरों में इसका विशेष प्रभाव पड़ा। बिहार के स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो 1922 ईस्वी में कांग्रेस का अधिवेशन बिहार में गया नगर में हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन थे? देशबंधु चितरंजन दास थे। इस अधिवेशन में कांग्रेस द्वारा विधायिका में भाग लेने या इसके बहिष्कार के पक्ष में हुआ। फिर भी कुछ प्रमुख नेताओं मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास आदि विधायिका में प्रवेश करने के पक्ष में थे। फरवरी 1923 में स्वराज दल का गठन हुआ। 2 जून 1923 को पटना में इसकी आरंभिक बैठक हुई। स्वराज दल का विशेष प्रभाव बिहार में नहीं पड़ा।
बिहार छात्र परिषद का गठन किसने किया था? तो बिहार छात्र परिषद का गठन 1906 ईस्वी में राजेंद्र प्रसाद ने किया था। 1946 ईस्वी के चुनाव में बिहार विधानसभा के एक सौ बावन स्थानों में कांग्रेस को कितने सीटें प्राप्त हुई थी? तो बिहार विधानसभा चुनाव की तैयारी में श्री कृष्ण सिंह, अनुग्रह नारायण सिंह एवं राजेंद्र बाबू ने बिहार के विभिन्न जिला का दौरा किया था। तो एक सौ बावन सीटों में कितना मिला था इनको? अंठानवे सीट है जो कि कांग्रेस को मिला था। उसमें कौन कौन था? इनमें कांग्रेस को अंठानवे, मुस्लिम लीग को कितना मिला था? चौंतीस, मोमिन को पाँच, आदिवासी को तीन और निर्दलीय को बारह सीटें मिली थी। तीस मार्च उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में कांग्रेस मंत्रिमंडल है जो कि शपथ लिया था। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, 124 नंबर हो जाएगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बिहार के मुजफ्फरपुर के सत्याग्रहियों को अपने हाथ से तिलक लगाते हुए किसका कथन था कि डांडी यात्रा के लिए प्रस्थान करते समय मैंने इन्हीं हाथों से उस बूढ़े को टीका लगाया है, आज मैं उन्हीं हाथों से तुम लोगों को टीका लगाता हूँ और तुम लोगों को इस महान कार्य में योगदान के लिए विदा कर रहा हूँ। तो ये कथन किसने कहा था? आचार्य कृपलानी ने कहा था। कहाँ कहा था? मुजफ्फरपुर में सात अप्रैल 1930 को नमक सत्याग्रह में कहा था इन्होंने। तो अगला क्वेश्चन है 125 में, बिहार में खादी की काफ़ी प्रगति किनके नेतृत्व में हुआ था? तो बिहार में खादी आंदोलन की प्रगति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में हुआ था। अब 126 नंबर देखते हैं। राजेंद्र प्रसाद कहाँ के नगर पालिका के चेयरमैन 1923 में निर्वाचित हुए थे? तो श्री राजेंद्र प्रसाद 1923 ईस्वी में पटना नगर पालिका के चेयरमैन निर्वाचित हुए थे। तो कहाँ हो जाएगा? पटना। पटना में नमक सत्याग्रह किसके नेतृत्व में हुआ था? तो पटना में 16 अप्रैल 1930 ईस्वी को नमक सत्याग्रह शुरू हुआ। यहाँ नरवसा पिंड नामक स्थान पर नमक कानून भंग करने के लिए चुना गया। यहाँ अंबिका कांत सिंह के नेतृत्व में सत्याग्रहियों का जत्था निर्धारित स्थल की तरफ चला, जिसे महेंद्रू मोहल्ले के पास रोक दिया गया एवं बहुत से लोग गिरफ्तार कर लिए गए। रामवृक्ष बेनीपुरी भी इस आंदोलन के दौरान गिरफ्तार। तो क्या हो जाएगा? अंबिका कांत सिंह हो जाएगा। हसन इमाम की पुत्री का क्या नाम था? इस तरह के बीपीएससी में प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए इनको पढ़ना भी जरूरी है। हसन इमाम की पुत्री का नाम क्या था?
तो हसन इमाम की पुत्री का नाम समी था, जिन्होंने पटना में स्वतंत्रता संघर्ष में योगदान दिया था। क्या हो जाएगा? समी। पटना होम रूल लीग के किस नेता ने विजयादशमी के दिन भारत माता की पूजा प्रारंभ करने का विचार रखा था? तो राय पूरन चंद्र ने विजयादशमी के दिन भारत माता की पूजा करने का विचार रखा था। Rai Puran Chand Patna home rule league के सहकारी सचिव थे। 1918 में इनकी मृत्यु हो गई, जिसके कारण वे इस संबंध में कुछ ज़्यादा नहीं कर सके। इसे कार्यान्वित किया उनके दो पुत्र बलदेव प्रसाद तथा राय दामोदर प्रसाद ने। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? राय पूरन चंद्र सिंह। अब 130 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बिहार में राजनीतिक पीड़ित दिवस कब मनाया गया? तो क्या हो जाएगा? बिहार में राजनीतिक पीड़ित दिवस 10 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को मनाया गया। अब 131 नंबर देखते हैं। बिहार में 1928 में हुए सर्वदलीय सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी, जिसमें बिहार में साइमन कमीशन का पूर्ण बहिष्कार का निर्णय लिया था? तो किसने लिया था ये? बिहार में 1928 में हुए सर्वदलीय सम्मेलन की अध्यक्षता सर अली इमाम ने की थी, जिसमें बिहार में साइमन कमीशन का पूर्ण बहिष्कार का निर्णय लिया। यह सम्मेलन कहाँ हुआ था? पटना में हुआ था। बिहार के किस जिले में होम रूल का प्रचार नहीं हुआ? 1916 ईस्वी में एनी बेसेंट एवं गंगाधर तिलक ने होम रूल आंदोलन की शुरुआत की। इस आंदोलन की अग्नि कई जिलों में भड़क उठी। 16 दिसंबर 1916 को बिहार में होम रूल शाखा की स्थापना हुई। इसके अध्यक्ष बने कौन थे? मौलाना मजहरूल हक तथा सचिव कौन थे? चंद्रवंशी तथा वैद्य नारायण सिंह। तो कहाँ उन है जो होम रूल का प्रचार नहीं हुआ था? ये चंपारण में नहीं हुआ था। अब 133 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1912 में कहाँ अधिवेशन हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1912 में अट्ठाईसवां अधिवेशन हुआ था, बांकीपुर पटना में हुआ था। इसके अध्यक्ष कौन थे? रंगनाथ सिंह मधोलकर। क्या नाम है इनका? रंगनाथ सिंह माधोलकर। बिहार में नमक सत्याग्रह संबंध सर्वप्रथम कहाँ शुरू हुआ था? तो नमक सत्याग्रह सर्वप्रथम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिहार में नमक सत्याग्रह चंपारण एवं सारण से शुरू हुआ। मिट्टी से नमक बनाने का शुभारंभ हुआ। बिहार में नमक सत्याग्रह का आरंभ पंद्रह अप्रैल 1930 में हुआ। इसी दिन विपिन बिहारी वर्मा ने नमक कानून भंग किया। तो क्या हो जाएगा? दो नंबर हो जाएगा। बिहारी छात्र सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो बिहारी छात्र सम्मेलन कहाँ हुआ था? 1906 ईस्वी में पटना के पटना कॉलेज में आयोजित किया गया था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? सरफुद्दीन ने की थी। अब छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 136 12 दिसंबर 1911 को किस ब्रिटिश राजा ने बंगाल से पृथक कर बिहार, उड़ीसा भी सम्मिलित था उस समय, प्रांत की गठन की घोषणा की?
तो क्या हो जाएगा? 12 दिसंबर 1911 को ब्रिटिश राजा जॉर्ज पंचम ने बंगाल से पृथक कर बिहार एवं उड़ीसा को मिलाकर एक नया प्रांत बिहार बनाने की घोषणा की थी। नया प्रांत 1 अप्रैल 1912 को विधिवत स्थापित हो गया। तो क्या हो जाएगा? जॉर्ज पंचम ने। अब एक नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बिहार में अलग प्रांत के लिए आंदोलन, जिसके परिणाम स्वरूप वर्ष 1911 में बिहार एवं उड़ीसा को नए प्रांत का निर्माण हुआ, का नेतृत्व किसने किया था? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? बिहार में अलग प्रांत के लिए विभाजन आंदोलन, जिसके परिणाम स्वरूप वर्ष 1911 में बिहार एवं उड़ीसा नए प्रांत का निर्माण का नेतृत्व सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था। 1911 ईस्वी में जॉर्ज पंचम के भारत में आने की खबर लोगों को हुई। उनके सम्मान में क्या किया? दिल्ली में एक दरबार का आयोजन किया गया। तो क्या हो जाएगा? सच्चिदानंद सिन्हा ने। ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा किस वर्ष हुआ था? ब्रिटिश शासन के दौरान बिहार को एक अलग प्रांत का दर्जा एक अप्रैल 1912 को हुआ था। तो ये पूछ सकता है डेट, एक अप्रैल हो जाएगा 1912 को। बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के प्रथम प्रथम अध्यक्ष नवाब सरफराज हुसैन खां थे। सोनपुर मेला के अवसर पर 1908 ईस्वी में नवाब सरफराज हुसैन खां की अध्यक्षता में एक सभा हुई, जिसमें बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी का गठन हुआ। तो क्या हो जाएगा? नवाज़, नवाब सरफराज हुसैन खां। अब एक सौ चालीसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। बिहार में स्वराज पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो बिहार में स्वराज पार्टी के प्रथम अध्यक्ष श्री नारायण प्रसाद थे। प्रोफेसर अब्दुल बारी सचिव तथा कृष्ण वल्लभ सहायक क्या थे? सहायक सचिव थे। तो क्या हो जाएगा? श्री नारायण प्रसाद। एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 6 फरवरी 1921 को पटना में स्थापित बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय का उद्घाटन किसने किया था? तो क्या हो जाएगा? बिहार राष्ट्रीय महाविद्यालय की स्थापना 5 जनवरी 1921 को हुई थी, जबकि इसका उद्घाटन महात्मा गांधी ने 6 फरवरी 1921 को किया था। इसी दिन बिहार विद्यापीठ का भी उद्घाटन हुआ। राष्ट्रीय महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जबकि विद्यापीठ की कुलाधिपति मजहरूल हक और कुलपति ब्रजकिशोर प्रसाद थे। एक सौ बयालीस नंबर। 1923 के चुनाव में बिहार में स्वराज पार्टी ने विधान परिषद में कितनी सीटें प्राप्त की थी? तो 1923 के चुनाव में बिहार में स्वराज पार्टी ने विधान परिषद में 10 सीटें प्राप्त की थी। तो क्या हो जाएगा? 10। अब एक सौ हो जाएगा बयालीस हो गया। अब एक सौ तैतालीस।
गया के कांग्रेस अधिवेशन में सबसे प्रमुख प्रश्न क्या था? तो एक सौ तैंतालीस का क्या हो जाएगा? गया के कांग्रेस अधिवेशन में सबसे प्रमुख प्रश्न विधान परिषद में प्रवेश था। 1922 ईस्वी में अखिल भारतीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन कहाँ हुआ था? गया में हुआ था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? देशबंधु चितरंजन दास। इन्होंने विधान परिषद में प्रवेश की वकालत की, जिसका कांग्रेस ने बहुमत से विरोध किया। परिणाम स्वरूप चितरंजन दास ने सभापति के पद से त्याग पत्र देकर मोतीलाल नेहरू एवं विट्ठल भाई पटेल के साथ कांग्रेस के अंदर ही एक स्वराज दल के गठन का फैसला कर लिया। एक सौ चौवालीस में देखते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अड़तीसवां अधिवेशन 1922 में कहाँ हुआ था? तो ये परीक्षा में पूछ सकता है कि ये कहवा अधिवेशन था जो गया में हुआ था, तो ये गया में हुआ था, अड़तीसवां था। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? चितरंजन दास ने किया था। राजेंद्र प्रसाद स्वागत कारिणी के सचिव थे। अब 45 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बिहार के किस आंदोलन के समय मुठिया प्रथा चालू की गई थी? तो क्या हो जाएगा? असहयोग आंदोलन के समय बिहार में कांग्रेस के लिए धन जुटाने हेतु मुठिया प्रथा, इसके अनुसार प्रत्येक गृहस्थ प्रतिदिन एक मुट्ठी अनाज कांग्रेस को देता था। तो एक मुट्ठी अनाज जो दिया उसी को मुठिया प्रथा कहा गया। अब छियालीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बिहार में प्रथम बिहार प्रादेशिक सम्मेलन कब हुआ था? तो प्रथम बिहार प्रादेशिक सम्मेलन 1908 ईस्वी में हुआ था। इसकी अध्यक्षता अली इमाम ने की थी। प्रथम बिहारी छात्र सम्मेलन 1906 में हुआ था। बिहार प्रदेश कांग्रेस समिति का गठन 1908 में हुआ था। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? 1908 हो जाएगा। बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 में अधिवेशन हुआ था? तो पहले ही बताया था, ये गया में हुआ था, सी आर दास के नेतृत्व में, इसके अध्यक्ष थे। 148 नंबर, अखिल भारतीय चरखा संघ की बिहार शाखा का मुख्यालय कहाँ स्थित नहीं था? तो कहाँ स्थित नहीं था? भागलपुर में अखिल भारतीय चरखा संघ की बिहार शाखा का मुख्यालय स्थापित नहीं रहा। एक सौ उनचास में देखते हैं, महात्मा गांधी के रचनात्मक कार्यक्रमों में खादी कार्यक्रम भी एक महत्वपूर्ण था। तो महा तो बिहार में खादी कार्य आरंभ कब हुआ था? तो 1921 में हुआ था, 6 फरवरी 1921 में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 1921।
अब पचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं। प्रांतीय कांग्रेस समिति एवं बिहार प्रांतीय संघ की संयुक्त बैठक तेरह जुलाई 1919 को कहाँ हुई थी? तो प्रांतीय कांग्रेस समिति एवं बिहार प्रांतीय संघ की संयुक्त बैठक तेरह जुलाई 1919 को पटना में हुई। यह बैठक पंजाब में मार्शल लॉ और महात्मा गांधी की गिरफ्तारी पर क्षोभ व्यक्त करने के उद्देश्य से हुआ था। तो आज मैंने 150 क्वेश्चन तक किया था, तो अगले सीरीज में 150 से 200 तक करूँगा। ये तीसरी सीरीज थी, तो आप लोग कृपया इसको चैनल को देखें और इससे, क्योंकि बिहार में इसी तरह के प्रश्न, बिहार स्पेशल अब आसान क्वेश्चन बहुत कम पूछे जाते हैं, तो और अब तो कंपटीशन भी टफ है, तो कृपया इन प्रश्नों पर विशेष ध्यान दें। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो धन्यवाद।